हेलो गाइस तो आज का इंट्रोडक्शन जय देने वाले है एक्शली मैं मैं जो है कैव बूक कर रहा था और हम लोग जो है बहुत स्पेशल एक चीज करने जा रहे हैं और यह उसका हिस्सा है बट हम बात में बताएंगे क्या करने क्या जा रहे हैं तो चली मिलते हैं यहां प हम लोग जा रहे हैं यहां से भी पालनफूर और यह जो सामने आप देख पा रहे हो ना यह हमारी बस है एसी वाली और जो की सेटिंग किया है और इसमें हम जाने वाले और हेतल अभी गई हुई है वास्टों ठीक है यह आ गई है और यह हैतल के मम्मी और पपा और हम लोग पालनफूर और बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरि है हम था नए और किसलिये जा रहे है यह हम बिल्कुल बताएंगे बस में बैठने के बाद बी बताएंगे और हम पहले बार ऐस्टी बस में बैटने जो की एसी वाली है तो आई होप कि आप लोगों को यह वीडियो बहु चाहूंगा कि मासी जी मासा जी लोग सब क्या है कि चायद पहले बार इसी वाली में बैठे हैं तो कुछ थोड़ी से अजीब से अरकते कर रहे हैं वह ना किर्की क्यों नहीं खोल रही है और अगर वोमेटिंग होगी तो क्या होगा तो ऐसे सारी जो चीजें जो की नॉर्मल कोश्चन है जो हर किसी के मन में आता है सवाल ठीक है वैसा इनके मन में भी आ रहे हैं और थोड़े गबरा रहे हैं कि इसी वाली बस है यार थोड़ा जी गबराएगा जीव सा लगेगा त तो यह सब जो तिक करते हैं हर किसी को आती है आप लोगों को भी आती तो आप यह सब चीज का दिहान रखना कर अगर बस में बैठते हैं और मैयोरी मैं तो चिल्ला उट है मैं तो अभी सो जाएंगे शायद में थोड़ी देर में क्योंकि लंबा सफ़र है तीन साड़ तीन तो यह मेरी मासी और यह है तो वैसम यह पर आचुके हैं पालनपूर और यही पर अब लोगों कमारा खाना वगरे तोड़ा लेके आये थे और साथ में यह लेटे वगरे सच चुकी है कि देख लो यहां पर आपने थोड़ी फोटी है मलत कुछ से की है तो अभी हम यहां प पर क्यों आए पर बस का सफ़र बहुत ही अच्छा रहा है एसी वाली बस थी और तीन साथे तीन गंटे का जो है ट्राबल टाइम था टोटल और अभी हम यह पर पालनपूर आ चुके हैं पालनपूर भी एक्स्ट्रोर करेंगे देखेंगे यहां पर क्या है ऐसा देखने को क्योंकि मैंने सुना है पालन प्रोट भी अधर भी आली है और इसके अपर मुवी भी बनी थी पालन खेत करके इसा चेंज कर दिया था बहुत सारे वह सब वह है तो तो तेखने आगे क्या होने वाला है और आपको ज़रूर बताएंगे कि हम क्या करने हैं गजहाई है उक हालै इसा मिरच की दाल है कि अ के विदा मिरच की दाल है इसादीड़ गोड़ ज़े ये सादीड़ अपने एक इले आपका एकम कर दो कि अपिए कि रिपिट कर वालूं कि अपिए कि अपिए कि अपिए हमारी अलग अलग डालों हम लोग आ गए हाँ और मासा जी मासी जी आ जा रहे हैं जै है और यह सोसाइटी है अब घर कौन सा है बड़ हम लोगों को पता नहीं है और सामने से आ रही है धेर सारी गाय तुमें तो पत रही है और आपको कहीं बताएं तब पूरा गायों का टोड़ा आ रहे हैं और हम सब लोग जा रहे हैं हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए हम जिसको मिलने जा रहे है ना वह सोसाइटी तो यह है बड़ दूसरा गेट है क्या है पता नहीं तो इसलिए मतलब हमें घर नहीं मिल रहा है जो घर नंबर है वो उसमें मापे मैंशन था नहीं और बड़े सींग वाले गाये मयोरी तो द अब अगर यहीं पागल हो जाए तो है अड़ जाओ सब इतनी सारे गाये तो शायद मैंने भी मेरी लाइफ में पहली बारी देखी है तो गाइस हम लोग वालनपूर में जो हमारा काम था वो करके आ गए है और यह देखो यह चारों लोग कुछ कुछ हो रहे हैं मैं आपके पालनपूर का जो बस टॉप है मतलब यह आपको थोड़ा थोड़ा सब जो है एरपोर्ट टाइप कर लगेगा बट यही तो चीज है गुजरात की यहां पर सब डेवलोपमेंट आप देख रहे हो किक है यह देखो कितना अच्छा आर्ट वर्क यहां पर बनाया है बहुत अच्छा लगा तो हमारा चुका था पालनपूर का वह यहां पर हो चुका है और वीडियो के एंड में आपको बताएंगे कि क्या काम अच्छा और अल्मोस्ट हमारा मतलब पूरा हो गया है जैसा सोचा था वैसे तो चली मिलते हैं और यह व्यूग दिखाऊ आप लोग तो जैसे आपको जैने बताया हुटो के हाँ आए थे यह बस्टेंड ऐसा है कुछ जहां पर सब कुछ है मासी जी मासा जी जै हेतल दीदी और यह देखिए अब हमें जाना है यहां से का जाना है यह कुछ इस तरह के का बस्ट्रेंड है पालनपुर का है कि यह बाँ है आए है है कि अब बदा पंगाय वाच्छी तरह अब हम लोग क्या एक्चुली में घर जाई रहे थे और पालनपुर से अमदाबाद के बस में रस्ते में हमारे टायर का जो है बस का टायर पंचर हो गया और वह मैयूरी को देखो आप देख सकते हैं बड़े मज़े ले रही है तो यहां आने का हमारा एक ही रीजन है जो की था हेतल की शादी और उसी के लिए जो हैं लड़का देखने आये थे और लड़का उसे बहुत ही पसंद आया और अखिरकार जो है इसी मंत उसकी शादी हो गई हम नहीं जा पाए क्यूंकि कुछ रीजन था और ओफिस के चकर में हम नहीं जा पाएं बट हम लोग हैं हैपी उसके लिए और आज उसी के खुशी के लिए हम लोग चड़ा रहें व्लॉग तो हमें भी लड़का बहुत पसंद आया था हां और हम दोनों को ही हेतल की जो शादी हुई है जो इन लोगों ने इनकी भी स्टोरी कुछ हमारी तरह है तो उसके लिए भी हम कभी फिर इसके लिए व्लॉग बनाएंगे जब हम उनसे मिलने जाएंगे तब आपको पूरी स्टोरी बताएंगे तो कॉंग्रेचुलेशन्स हेदल कॉंग्रेचुलेशन्स दिदी वी लाव यू लाव यू